हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो फिर से मैं हाजिर हूँ 23 जून 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप कंप्लीट वीडियो ध्यान से देखें क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, अंकटाड ने 2021 के लिए वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जारी की है। आपको बताना है वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट में इंडिया को कौन सा स्थान मिला है। तो वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2021 इंडिया रहा है फिफ्थ प्लेस पे, फिफ्थ प्लेस पे रहा है इंडिया, ये देख लीजिए। रिसेंटली अंकटाड द्वारा UN conference on trade and development, UNCTAD ने 2021 के लिए वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जारी की है। इसमें इंडिया जो है फिफ्थ लार्जेस्ट रिसिपेंट है एफडीआई का, यानी वर्ल्ड में जितना भी एफडीआई फ्लो हुआ है फिफ्थ लार्जेस्ट रिसिपेंट कौन है, इंडिया है। अगर एग्जाम में आपसे ये पूछें कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिसिपेंट कंट्री कौन सा है एफडीआई का, तो यूएस। यूएस में सबसे ज़्यादा एफडीआई गया है, सेकंड नंबर पे गया है चाइना और इंडिया है पाँचवें नंबर में। देखिए अंकटाड द्वारा वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2021 जारी की गई है। इसमें बताया है कि 2020 के दौरान इंडिया में टोटल एफडीआई आया है 64 बिलियन डॉलर। कितना? 64 बिलियन डॉलर, जो कि पिछले साल से यानी 2019 से 27% ज़्यादा है। तो याद रखिएगा, क्योंकि अंकटाड जो है कैलेंडर ईयर के लिए रिपोर्ट जारी करता है, तो ये हमेशा जनवरी से दिसंबर तक माना जाएगा। तो इंडिया है फिफ्थ प्लेस पे एफडीआई के मामले में, फर्स्ट प्लेस पे कौन है? यूएस, और सेकंड प्लेस पे कौन है? चाइना। अगर यही ग्लोबल एफडीआई की बात करें तो 2020 के दौरान ग्लोबल एफडीआई में 35% का डिक्रीज देखा गया है। कितना? 35%। 2019 में ग्लोबल एफडीआई 1.5 ट्रिलियन डॉलर था। कितना? 1.5 ट्रिलियन डॉलर, जबकि 2020 में 1 ट्रिलियन डॉलर रह गया। क्योंकि अंकटाड ने ये रिपोर्ट जारी की है वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, तो अंकटाड के विषय में बात कर लेते हैं। UN conference on trade and development UNCTAD का फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना हुई थी 30 दिसंबर 1964 को। अंकटाड का हेडक्वार्टर है जिनेवा में और इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? Isabelle Durant. Next question है green hydrogen initiative. Green hydrogen initiative इनमें से किस ग्रुप का इनिशिएटिव है? तो ग्रीन हाइड्रोजन इनिशिएटिव ये है ब्रिक्स ग्रुप का इनिशिएटिव। किसका है? ब्रिक्स ग्रुप का। ये देख लीजिए, इंडिया द्वारा दो दिनों की समिट होस्ट की जाने वाली है ग्रीन हाइड्रोजन इनिशिएटिव पर। ये ब्रिक्स नेशंस का इनिशिएटिव है ग्रीन हाइड्रोजन इनिशिएटिव। ये जो दो दिनों की समिट होगी इसको एनटीपीसी द्वारा होस्ट किया जाएगा, एनटीपीसी द्वारा। तो ये फैक्ट भी याद रखिएगा, ग्रीन हाइड्रोजन इनिशिएटिव को एनटीपीसी होस्ट करेगा। देखिए ग्रीन हाइड्रोजन क्या होती है? हाइड्रोजन को जब बनाने के लिए रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रोलिसिस प्रोसेस में, तब उसको कहते हैं ग्रीन हाइड्रोजन, क्योंकि इसमें कार्बन फुटप्रिंट जीरो रहता है। तो ग्रीन हाइड्रोजन इनिशिएटिव किसका है? ब्रिक्स का। और इस पर बैठक कौन होस्ट कर रहा है? एनटीपीसी होस्ट कर रहा है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का टारगेट है कि सीजीडी, सिटी गैस सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में 10% तक ग्रीन हाइड्रोजन यूज़ की जाए। नाम याद रखिएगा, green hydrogen initiative BRICS group का इनिशिएटिव है। ब्रिक्स आपको पता ही है, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, पाँच कंट्रीज़ का ग्रुप है। 2009 में ब्रिक्स की स्थापना हुई थी और इसकी पहली बैठक हुई थी येकातेरिनबर्ग, रशिया में। साउथ अफ्रीका ने ब्रिक्स को ज्वाइन किया था 2010 में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, world wide fund India W W F India द्वारा फॉरेस्ट फ्रंट लाइन हीरोज के लिए किसको एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है? तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया, इन्होंने फॉरेस्ट फ्रंट लाइन हीरोज के लिए एम्बेसडर अपॉइंट किया है उपासना कामिनेनी को। किसको? उपासना कामिनेनी। ये देख लीजिए, ये हैं उपासना कामिनेनी। इनको W W F India, W W F India ने फॉरेस्ट फ्रंट लाइन के लिए, फॉरेस्ट फ्रंट लाइन हीरोज के लिए एम्बेसडर अपॉइंट किया है। नाम है देखिएगा Upasana Kamineni. Forest front line heroes मतलब लोकल एरियाज पर जो लोग होते हैं उनको ही फ्रंट लाइन हीरोज की कैटेगरी में शामिल किया जाता है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया ने फॉरेस्ट फ्रंट लाइन हीरोज के लिए एम्बेसडर किसको बनाया है? उपासना कामिनेनी। उपासना कामिनेनी ये अपोलो हॉस्पिटल में डायरेक्टर हैं। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया की बात देखिए, इंडिया के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो है world wide fund for nature, ये इंपॉर्टेंट है। इसकी स्थापना हुई थी 1961 में। हेडक्वार्टर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। बाकी सेक्रेटरी जनरल मैंने सीईओ इंडिया का लिया है रवि सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेवेंथ इंटरनेशनल योगा डे के मौके पर एम योगा मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया है? तो एम योगा मोबाइल ऐप कल ही मैंने पढ़ाया था आपको, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने लॉन्च किया है। ये देख लीजिए, ये है M yoga mobile app, W H O के साथ कोलैबोरेशन किया है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ने और इसको लॉन्च किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। तो सेवेंथ इंटरनेशनल योगा डे वाले दिन प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने M yoga mobile app launch किया है। डब्ल्यू एच ओ और मिनिस्ट्री ऑफ आयुष का, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष का कोलैबोरेशन है। आयुष का फुल फॉर्म क्या है? Ayurveda, yoga and naturopathy, Unani Siddha and homeopathy, ये है आयुष का फुल फॉर्म। इंपॉर्टेंट बात ये है कि एम योगा मोबाइल ऐप अभी तीन लैंग्वेज में जारी हुआ है, इंग्लिश, हिंदी और फ्रेंच में। फ्यूचर में ये अन्य लैंग्वेज में जारी होगा, तो याद रखिएगा M yoga mobile app PM Modi ने लॉन्च किया है, ministry of AYUSH and W H O का इनिशिएटिव है। पीएम मोदी ने इस दौरान one world one health motto भी दिया है, one world one health motto. Next question है, इंडिया में, इंडिया में five G network solutions provide करने के लिए किस टेलीकॉम कंपनी ने टाटा ग्रुप के साथ कोलैबोरेशन किया है? तो एयरटेल ने, एयरटेल ने five G network solutions provide करने के लिए किसके साथ? टाटा ग्रुप के साथ पार्टनरशिप की है। ये देख लीजिए, एयरटेल और टाटा ग्रुप, इन्होंने आपस में पार्टनरशिप की है इंडिया में five G, five G network solution provide करने के लिए।
जनवरी 2022 से इनका काम स्टार्ट हो जाएगा। खास बात यह है कि एयरटेल 5G distribution करेगा, लेकिन याद रखिएगा टाटा जो ग्रुप है उसके पास टेक्नोलॉजी है 5G की, जैसे O RAN technology, open radio access network technology, साथ ही साथ एनएसए और एसए टेक्नोलॉजी, ये 5G network में यूज़ होती हैं। तीनों टेक्नोलॉजीज़ का फुल फॉर्म याद रखिएगा, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, आप इजीली पढ़ सकते हैं। तो एनएसए और एसए ये रेडियो टेक्नोलॉजी हैं जो कि 5G signals को कंट्रोल करती हैं, इसीलिए एयरटेल और टाटा ग्रुप ने आपस में पार्टनरशिप की है। एयरटेल इंडिया की पहली कंपनी है जो 5G को इंप्लीमेंट कर रही है, जनवरी 2020 से इंप्लीमेंट कर देगा। भारतीय एयरटेल की बात करें, 1995 में स्थापना हुई थी, मुंबई में एयरटेल का हेडक्वार्टर है। सीईओ कौन है? गोपाल मित्तल, फाउंडर थे सुनील भारती मित्तल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉरेल ह्यूबर्ट, लॉरेल ह्यूबर्ट ये वेट लिफ्टर है, साथ ही साथ फर्स्ट ट्रांसजेंडर एथलीट हैं जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है या फिर कम्पीट किया है। लॉरेल ह्यूबर्ट किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो ये बिलोंग करते हैं न्यूजीलैंड से। कहाँ से बिलोंग करते हैं? न्यूजीलैंड से। ये हैं लॉरेल ह्यूबर्ट, फर्स्ट ट्रांसजेंडर हैं, फर्स्ट ट्रांसजेंडर हैं जिन्होंने किसी भी ओलंपिक गेम्स के लिए क्वालिफाई किया है। नाम याद रखिएगा Laurel Hubbard, Laurel Hubbard weight lifter है न्यूजीलैंड के, 43 इयर्स के हैं, फोर्थ ओल्डेस्ट वेट लिफ्टर हैं। इनको वुमेन्स की तरफ से लड़ाया जाएगा 87 केजी कैटेगरी में। टोक्यो ओलंपिक की बात करें तो लॉरेल ह्यूबर्ट का नाम याद रखिएगा, वेट लिफ्टर हैं, फर्स्ट ट्रांसजेंडर हैं जिन्होंने ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है, न्यूजीलैंड से बिलोंग करते हैं। न्यूजीलैंड की बात करते हैं तो ये मैप में देख लीजिए आप, ये है आपका न्यूजीलैंड। कैपिटल क्या है? वेलिंगटन। करेंसी क्या है? न्यूजीलैंडियन डॉलर। और यहाँ की प्राइम मिनिस्टर कौन है? Jacinda Ardern. नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया और जापान के बीच में रिसेंटली जिमेक्स एक्सरसाइज का कौन सा एडिशन कंडक्ट किया जा रहा है? तो Japan India multilateral sorry maritime exercise, Japan India maritime exercise चौथा एडिशन होने जा रहा है, फोर्थ एडिशन होने जा रहा है। जिमेक्स इंडिया और जापान के बीच होने वाली एक एक्सरसाइज है, इसका फुल फॉर्म देख लीजिए, Indian navy Japan marine self defence force, ये दोनों लोग आपस में पार्टिसिपेट करते हैं जिमेक्स एक्सरसाइज के लिए। इनका मेन पर्पज़ है इंडो पैसिफिक रीजन को फ्री एंड ओपन बनाना। जिमेक्स एक्सरसाइज 2012 से इसकी शुरुआत हुई थी। ये एक बाई एनुअल एक्सरसाइज है, लेकिन पता नहीं किस हिसाब से इनका फोर्थ एडिशन हुआ है। इससे पहले वाला एडिशन अक्टूबर 2018 में हुआ था विशाखापट्टनम में, और ये जो फोर्थ एडिशन हो रहा है जिमेक्स एक्सरसाइज का, वो नॉर्दर्न अरेबियन सी में हो रहा है, याद रखिएगा। तो JIMEX exercise fourth edition India और जापान की मैरीटाइम सिक्योरिटी के लिए। जापान की बात करें, कैपिटल है टोक्यो, करेंसी क्या है? जापानीज येन। प्राइम मिनिस्टर कौन है? योशिहिदे सुगा। और जापान वर्ल्ड का पहली कंट्री है जिसने वैक्सीन पासपोर्ट जारी किए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेबी द्वारा फर्स्ट टेक ओवर पैनल किस वर्ष बनाया गया था? तो सेबी ने पहली बार टेक ओवर पैनल बनाया था 2007 में। कब? 2007 में। चर्चा में इसलिए है क्योंकि सेबी द्वारा recently 4 member take over panel बनाया गया है, जिसके हेड कौन होंगे? जस्टिस एन के सोढ़ी। याद रखिएगा, सेबी ने 4 मेंबर टेक ओवर पैनल बनाया है, जिसके हेड होंगे जस्टिस एन के सोढ़ी। इससे पहले सेबी ने टेक ओवर पैनल कब बनाया था? 2007 नवंबर में बनाया था, जिसके हेड थे के कानन। याद रखिएगा, तो सेबी ने सेकेंड टेक ओवर पैनल बनाया है, 4 मेंबर है इसमें और उसके हेड होंगे जस्टिस एन के सोढ़ी। सेबी की बात करें, securities and exchange board of India, 1988 में इसकी स्थापना हुई थी ट्वेल्थ अप्रैल को। बाद में सेबी एक्ट के द्वारा इसको मान्यता दी गई थी, स्टैच्यूटरी पावर दी गई थी 1992 में। हेडक्वार्टर है मुंबई में। चेयरमैन कौन है इसके सेबी के? अजय त्यागी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बुक है द नटमेग्स कर्स, बस इतने याद रखिए, द नटमेग्स कर्स, ये बुक किसने लिखी है? नटमेग्स कर्स, ये बुक लिखी है अमिताभ घोष ने। किसने? अमिताभ घोष। ये देख लीजिए, अमिताभ घोष की एक बुक है the nutmeg curse, the nutmeg's curse. बस इतना याद रखिएगा कि इस बुक में बात की गई है कि कॉलोनियम, जो कॉलोनी एरा था, कॉलोनियलिज्म एरा था यानी अंग्रेजों का टाइम, उसमें इंडिया में क्या दिक्कतें हुई, क्या उसका प्रभाव पड़ा। तो नटमेग कर्स ये बुक किसकी है? अमिताभ घोष की है। इस बुक को पब्लिश किया जाएगा जॉन मुरे द्वारा। ये बुक तो है द नटमेग कर्स, इसके अलावा एक बहुत फेमस बुक है अमिताभ घोष की, the great derangement, the great derangement. Next question है, रिसेंटली आशीर्वाद स्कीम किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है? तो आशीर्वाद स्कीम को लॉन्च किया है ओडिशा गवर्नमेंट ने। किसने? ओडिशा गवर्नमेंट ने। ये देख लीजिए, ओडिशा गवर्नमेंट द्वारा रिसेंटली आशीर्वाद स्कीम लॉन्च की गई है ताकि जो बच्चे कोविड के कारण अनाथ हो गए हैं या फिर उनके फैमिली मेम्बर यानी अर्निंग फैमिली मेम्बर की डेथ हो गई है, उनकी एजुकेशन, हेल्थ और मेंटेनेंस को देखा जा सके। तो आशीर्वाद स्कीम कहाँ लॉन्च हुई है? ओडिशा में लॉन्च हुई है। 1 अप्रैल 2020 के बाद किसी भी फैमिली में अगर अर्निंग पर्सन की डेथ हो गई है तो वो इस स्कीम का बेनिफिशरी होगा। तो याद रखिएगा, ओडिशा गवर्नमेंट ने आशीर्वाद स्कीम लॉन्च की गई है। इसमें बच्चों को 3 कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया है। 2500 रुपये पर मंथ की हेल्प प्रोवाइड की जाएगी बच्चों को। 1 अप्रैल 2020 कट ऑफ डेट है, याद रखिएगा। ओडिशा क्यों चर्चा में है? क्योंकि चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक, जो कि ओडिशा के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने पोएम्स की एक बुक रिलीज की है, beyond hair and other poems. क्या है? Beyond hair and other poems. ये बुक लिखी किसने है? विश्वपदा सेठी ने। विश्वपदा सेठी ने। तो ये भी याद रखिएगा, beyond hair and other poems Naveen Patnaik ji ने लॉन्च किया है, विष्णुपदा सेठी जी ने लिखा है। ओडिशा की मैंने चीफ मिनिस्टर बता दिया आपके, नवीन पटनायक जी। गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। चिल्का लेक जो है एशिया की लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक है, इतना याद रखिएगा। बाकी लेगून लेक तो इंडिया की है ही है, वो तो बात अलग ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामित्व स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा एमओयू साइन किया गया है सर्वे ऑफ इंडिया के साथ? तो स्वामित्व स्कीम पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर छः स्टेट्स में लॉन्च की गई थी, अब इसको पूरे देश के लिए ओपन किया जा रहा है। तो रिसेंटली असम गवर्नमेंट ने असम गवर्नमेंट ने एक एमओयू साइन किया है सर्वे ऑफ इंडिया के साथ। ये देख लीजिए, असम गवर्नमेंट द्वारा सर्वे ऑफ इंडिया के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है ताकि स्वामित्व स्कीम को इम्प्लीमेंट किया जा सके। स्वामित्व स्कीम का मेन पर्पज़ होता है जो पंचायतों की प्रॉपर्टी है उनको वैलिडेट करना। याद रखिएगा, स्वामित्व स्कीम 2020 24 अप्रैल को यानी नेशनल पंचायती राज डे वाले दिन लॉन्च की गई थी और अब ये पूरे देश में लागू हो जाएगी 24 अप्रैल 2021 से। तो पिछले साल लॉन्च की गई थी, छः स्टेट के लिए लॉन्च की गई थी, अब पूरे देश में लागू हो जाएगी। तो याद रखिएगा, स्वामित्व स्कीम असम गवर्नमेंट ने एमओयू साइन कर दिया है। स्वामित्व स्कीम इतनी सारी मिनिस्ट्रीज का इनिशिएटिव है, आप पढ़ लीजिएगा। सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। और याद रखिएगा, असम की बात करें तो ये मैप में देख लीजिए, असम सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के कहाँ क्या है, चीफ मिनिस्टर। गवर्नर कौन है, जगदीश मुखी। और याद रखिएगा, वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिवरिन आइलैंड जिसका नाम है माजुली द्वीप, वो भी असम में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 के Central European University Open Society Prize से किसको सम्मानित किया गया है? तो Central European University Open Society Prize से सम्मानित किया जाएगा के के शैलजा को। ये देख लीजिए, ये हैं के के शैलजा, केरल की फॉर्मल हेल्थ मिनिस्टर हैं। के के शैलजा जी केरल की फॉर्मर हेल्थ मिनिस्टर हैं। इनको Central European University Open Society Prize से सम्मानित किया जाएगा। तो Central European University Open Society Prize K K Shailaja ji को मिलेगा, याद रखिएगा। ये open society prize developing world को दिया जा रहा है इस बार, इसीलिए के के शैलजा जी को मिल रहा है। ओपन सोसाइटी सोसाइटी प्राइज 1994 में पहली बार दिया गया था, तब से दिया जा रहा है। सेंट्रल यूरोपियन यूनिवर्सिटी 1991 में स्थापना हुई थी इसकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुनाव के बाद वेस्ट बंगाल में जो वायलेंस हुआ है उसकी जांच करने के लिए एक सेवन मेंबर कमेटी बनाई गई है एनएचआरसी द्वारा। इस कमेटी को हेड कौन करेगा? तो एनएचआरसी द्वारा जो सेवन मेंबर कमेटी बनाई गई है वायलेंस की जांच करने के लिए, इसको हेड करेंगे राजीव जैन। कौन? राजीव जैन। ये देख लीजिए, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, इन्होंने एक सेवन मेंबर कमेटी बनाई है ताकि वेस्ट बंगाल में जो चुनाव के बाद वायलेंस हुआ है उसकी जांच की जा सके। ये जो सेवन मेंबर कमेटी होगी इसको हेड करेंगे राजीव जैन। बाकी ये जो सिक्स मेंबर हैं वो याद रखने की जरूरत नहीं है, याद रखिएगा। एनएचआरसी ने राजीव जैन की अध्यक्षता में सेवन मेंबर कमेटी बनाई है वेस्ट बंगाल में पोस्ट पोल वायलेंस की जांच करने के लिए। NHRC national human rights commission की बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी 1993 में, 1993 में। एनएचआरसी के मेंबर या फिर चेयरमैन का टेन्योर कितने टाइम के लिए होता है? तीन वर्षों के लिए होता है। पहले ये पाँच वर्ष था। हालांकि सत्तर वर्ष की आयु तक ही आप एनएचआरसी के चेयरमैन या फिर मेंबर बन सकते हैं। कुछ समय पहले ही जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा जी एनएचआरसी के नए चेयरमैन बने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है NSIC, NSIC bank credit facilitation scheme के लिए किस इंडियन बैंक ने एनएसआईसी के साथ एमओयू साइन किया है? तो एनएसआईसी यानी national small industries corporation limited, national small industries corporation limited के साथ यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने एक एमओयू साइन किया है क्रेडिट फैसिलिटेशन स्कीम के लिए। ये देख लीजिए, एनएसआईसी और यूनियन बैंक ने आपस में एक एमओयू साइन किया है ताकि एमएसएमईज को लोन दिया जा सके। ये एमएसएमईज को जो लोन दिया जाएगा वो NSIC bank credit facilitation scheme के तहत दिया जाएगा। NSIC bank credit facilitation scheme मतलब एनएसआईसी बताएगा कि आपको इस बैंक, इस एमएसएमई को लोन देना है और जो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है वो उस एमएसएमई को लोन देगा। याद रखिएगा, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया और एनएसआईसी इन्होंने आपस में एमओयू साइन किया है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की बात करें, 1919 में स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का और राज किरण राय जी इसके सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री उद्यमी योजना स्कीम ये किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है? तो मुख्यमंत्री उद्यमी योजना स्कीम लॉन्च की है बिहार ने। किसने? बिहार ने। दो स्कीम है, मुख्यमंत्री युवा युद्ध उद्यमी योजना और मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना स्कीम। इसके तहत राज्य में जो है एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट किया जाएगा। याद रखिएगा, मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना स्कीम, मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना स्कीम एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करने के लिए बिहार गवर्नमेंट ने लॉन्च की है। इसमें 10 लाख तक का लोन दिया जाएगा, जिसमें वापस करने होंगे आपको 5 लाख, बाकी आपका 5 लाख सिर्फ ग्रांट के तौर पे होगा। तो 84 इंस्टॉलमेंट के लिए ये लोन मिलेगा, यानी 7 वर्षों के लिए। बिहार की बात करें तो ये है मैप में बिहार। गवर्नर कौन है? फागू चौहान। चीफ मिनिस्टर मैंने अभी आपको बताया नीतीश कुमार, नीतीश कुमार यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। जब भी बिहार की बात आए तो जर्दालू मैंगो और शाही लीची याद रखिएगा, इनको जीआई टैग मिला है बिहार से। बिहार में एकमात्र टाइगर रिजर्व है Valmiki tiger reserve. Next question है, 2020-21 में एमएसएमईज और रिटेल सेक्टर को लोन देने में सभी पब्लिक सेक्टर लेंडर्स में टॉप किसने किया है या फिर बेस्ट परफॉर्मर्स कौन रहा है? तो सभी पब्लिक सेक्टर लेंडर्स में टॉप परफॉर्मर रहा है आपका बैंक ऑफ महाराष्ट्र। कौन रहा है? बैंक ऑफ महाराष्ट्र। ये देख लीजिए, 2020-21 के दौरान एमएसएमईज को और रिटेल सेक्टर को लोन देने में बैंक ऑफ महाराष्ट्र टॉप रहा है सभी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में, यानी पब्लिक सेक्टर जो लेंडर्स हैं उसमें बैंक ऑफ महाराष्ट्र टॉप रहा है। तो लगभग 23,133 करोड़ रुपए लोन दिए हैं Pune based bank of Maharashtra ने। इसकी वजह से इनका प्रॉफिट भी बढ़ गया है 42% के आसपास। तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र सभी पब्लिक सेक्टर लेंडर्स के बीच में टॉप रहा है 2020-21 के दौरान एमएसएमईज को लोन देने में, इतना याद रखिएगा। बैंक ऑफ महाराष्ट्र 1935 में स्थापना हुई थी, पुणे में इसका हेडक्वार्टर है, ए एस राजीव इसके सीईओ हैं। बैंक ऑफ महाराष्ट्र टॉप में रहा है। सेकंड नंबर पे कौन आया है? इंडियन बैंक, ये याद रखिएगा।
लास्ट क्वेश्चन है आज का, इंडिया में पहला दिव्यांग खेल केंद्र किस शहर में स्थापित किया गया था? तो इंडिया का फर्स्ट दिव्यांगता खेल केंद्र ग्वालियर में सेटअप किया गया था अप्रैल 2020 के आसपास। दिव्यांगता खेल केंद्र, देखिए जो लोग दिव्यांग हो जाते हैं उनके अंतर्गत खेल की भावना जगाने के लिए दिव्यांगता खेल केंद्र स्थापित किए जाते हैं। पहला ग्वालियर में स्थापित किया गया था। चर्चा में इसलिए है क्योंकि क्योंकि जो minister of social justice and empowerment हैं थावर चंद गहलोत, उन्होंने अनाउंस किया है कि देश में पांच दिव्यांगता खेल केंद्र स्थापित किए जाएंगे। इन पांच दिव्यांगता खेल केंद्र में से एक अहमदाबाद में भी स्थापित किया जाएगा। तो दिव्यांगता खेल केंद्र दिव्यांग लोगों में खेल को प्रमोट करने के लिए स्थापित किए जा रहे हैं। सबसे पहला 2020 में स्थापित किया गया था ग्वालियर में। Ministry of social justice and empowerment का इनिशिएटिव याद रखिएगा। गुजरात में सामाजिक अधिकारिता शिविर, ये जो हमारे थावर चंद गहलोत जी हैं सामाजिक अधिकारिता शिविर को एड्रेस कर रहे थे, उसी दौरान उन्होंने बताया पांच दिव्यांगता खेल ओपन किए जाएंगे। ये है आज की वीडियो से क्वेश्चन। आई होप कि इजीली आप इनका जवाब दे पाएंगे। जल्दी ही मिलते हैं आप सब अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and.